नमस्कार आप देख रहे हैं स्ट्रिवी नियूस मैं हूँ रंधिर कुमार उत्तर विहार की परमुख खबरों की सुर्वात में डालते हैं आज की सुर्खियों पर एक नजर बिश्व पर्यावरन दिवस के आफसर पर चिलिया पर्खन अंतरगात मीरपूर जमन साह पोखर पर पुर्वी चमपारन जिला अधिकारी ने कियाब रिक्षा रोपन पोखर के सौंदारी करन को लेकर दिये कई जरूरी दिशान्जरी देश पुर्वी चमपारन जिला अधिकारी ने चिलिया पर्खन अंतरगात मधवनी पंचायत के सितलपटी गाउं में वैक्षिनेशन सेंटर का किया निर्क्षन सेंटर पर परतिन यूगत अधिकारियों एवं करमचारियों तथा मेडिकल टीम को दिये आवस्यक दिसानिर देश विश्व पर्यावरन दिवस पर आज सूबे के मंत्री सह अस्थानिये विधायक प्रमोद कुमार ने किया पौधा रोपन वोले जल जीवन हर्याली योजना के माध्यम से पर्यावरन संरक्षन के लिए बिहार ने पेश किया है उदाहरन पुर्वी चमपारा जिला अधिकारी ने मोतिहारी सदर अस्पताल का किया निरिक्षन और स्वास विभाग के अधिकारियों के साथ की समीक्षा बैठक दिये कई जरूरी दिसानिर देश सुगाली में विश्व पर्यावरन दिवस के मौके पर ब्रिक्षा रोपन कर लोगो को किया गया जागरूब करोना काल में संपरदाइक सोहार्थ की अनुठी मिशाल पेस कर रहा है मोतिहारी का अंजुमन इस्लामिया भूखे वा जरूरतमंद लोगो के बीच लगातार केम्प लगा कर बाटा जा रहा है निसुल्क भोजन करोना संकरमन और लोगडाउन के बीच रोग्ट्रेक्ट क्लब औफ महात्मा गांधी के इंजरेव श्रिक द्यालय के द्वारा अहार पोसन का भंडार और जीवन का आधार प्रजेक्ट का किया गया सुबारम जरुरतमंदों के बीच बाटे गए खादे समागडी स्टेट बैंक ओफ इंडिया बाराथ चकिया में आज पर्यावरन दिवस के आफसर पर किया गया ब्रिक्षार ओपन कई बैंक करमी रहें मौजूद सुबाली प्रखन शेत्र में 9,83,000 की लागत से होने वाली पेवर ब्लॉक निर्मान योजना का हुआ उद्धाटन डीडी सी सहित कई लोग रहें मौजूद सिवर में 45 वर्ष से अधिक उम्र के टीका लेने वाले वेक्टियों को 6 स्पॉंसर के माध्यम से डीएम और डीडी सी ने दिया गिफ्ट टीका लेने के बाद गिफ्ट पाकर गदगद दिखे लोग पर्यावरण दिवस पर आमवा मन में किया गया व्रिक्षा रोपन लोगों से की गई अधिक से अधिक व्रिक्ष लगाने की अपील आज विश्व पर्यावरन दिवस के आउसर पर 47 वी वाहिनी ससस्त्र सीमा बल के द्वारा किया गया ब्रिक्षा रोपन लगाए गये पौधे सुगौली में बार से बचाओ की तैयारी वस संगठन की मजबूती को लेकर प्रखंड राजत कार्यालाय में अस्थानिय विधायक नेकी बैठक देश में बढ़ते महंगाई को लेकर रक्षौल इवा कांग्रेस के बैनर तले रक्षौल विधान सभाः अध्यक्ष के नेत्रितों में किया गया विरोध प्रदर्शन आदापुर प्रखंड इस्तित SSB के 71 वाहिनी के द्वारा भारत नेपाल सीमा पर किया गया ब्रिक्षा रोपन पर्यावरन दिवस के अफसर पर आज लगाए गया पौधे सुगावली पुलिस ने सराब के साथ धन्दे बाज सहित तीन अने लोगों को किया गिरप्तार भेजे गया जेल चनपटिया रेलवे प्लेटफॉर्म पर हुआ पौधार ओपन पर्यावरन के महत्व को लोगों में किया गया साजा आदापूर प्रखंड के कुरया ग्राम इस्तित SSB के सहाई कमांडेंट अंसल सिर्वास्तों के द्वारा भारत नेपाल सीमा पर चलाया गया सफाई अवियान अचानक लगी आग में पांच मवेशी समेत लाखों की संपती जलकर हुई खाक तीन मवेशी की हालत गंभीर नरकटिया गंज प्रखंशेत्र का है मामला बिश्व पर्यावरन दिवस पर रक्सौल चैंबर ओफ कमर्स एंड इंडस्ट्रीज ने ICP में किया व्रिक्षा रोपन पर्यावरन से जुड़ी बाते की गई साजा चप्रा पटना मुख्य मार्क पर बालू लदी ट्रकों की फिरसे आई बाड सारन में बालू माफियाओं के विरुद हुई जिला परसासन की बड़ी कारवाई के बाद से लगा था लगाम और पुर्वी चमपारन जिला अंतरगत हरसिदी थाना शेत्र इस्तित बगहा नहर के साइफन के पास से 20 वर्षिय युवक का मिला 100 पुलिस जाजवे जुटी पुर्वी चमपारन जिला अधिकारी सिर्शत कपील असोक के दवारा विश्व पर्यावरन दिवस के अवसर पर चिलिया परखन अंतरगत मीरपूर जहमन साह पोखर पर बिरिक्षारोपन किया गया इस दोरान उन्होंने कहा कि इस पोखर के सौंदरी करन पर विशेश ध्यान दिया जाए इसके चारो तरफ पेर लगाए जाए ताकि यह पोखर हरा भरा हो सके तालाब के चारो कोने पर बड़ा पेर लगाने का निर्देश दिया उन्होंने कहा कि यहाँ पर ओपन जिम बना जा सकता है, साथ ही इस पोखर में बोट की बेवस्था की जा सकती है, इससे पोखर का सौंदारी करण और बेहतर होगा, जिलादिकारी ने कहा कि परियावरन दिवस का मुख्य उदेश से परियावरन सनरक्षन के प्रती कृत संकल्पित होना है, उन्होंने कहा कि मानाव प्रत्मान में संचालित, जन जीवन हरियाली अवियान उक्त उदेश्यों की प्राप्ती हेतु एक सार्थक प्रयास है, जिसमें हम सभी की भागेदारी आवस्यक है, इस मौके पर विकास आयुक्त अनुमंडल पदादिकारी सिक रहना, प्रखन विकास पदादिकारी सहित, आज विस्व परयावरन दिवस के मौके पर महात्मा गांधी अस्मृती अस्थल गजपूरा मिडिल स्कूल के प्रांगन में गन्नाव द्योग एवं बीधी विभाग मंत्री सह अस्थानिय विधायक प्रमोद कुमार ने पौधार ओपन किया। संजुक तराष्ट महासभादवारा आयोजित विस्व परयावरन सम्मेलन में चर्चा के बाद सुरू किया गया। साधी में कई आकस्मिक घटनाए घटित हो चुके हैं। आगे उन्होंने महात्मा गांधी के उस बात को याद दिलाते हुए कहा कि प्रित्मी वायू भूमी तथा जल हमारे पुरवजों से प्राप्त संपतिया नहीं हैं। वो हमारे बच्चों की धरोहरे हैं वे जैसे हमें मिली हैं वैसे ही उन्हें अगली पीडियों को सौपना होगा। इन्हीं उद्देश्यों के लिए प्रधान मंदरी नरेंद्र मोधी के द्वारा पड़या वरन संरक्षन के लिए लगातार कारे किये जा रहे हैं। और आगे उन्होंने कहा कि मुख्य मंदरी नितीश कुमार्द वारा जल जीवन हर्याली मिसन के तहत मानो स्रिंखला बनाकर पूरे बिहार एवं देश को जागरुक करने का अवियान चलाया गया। आज राज के हजारो नाला नहर अहर पईन पोखर को सुधिड करने के साथ जल संचय एवं समवर्धन की ब्यापक्ता के साथ पौधा रोपन अवियान चलाकर पूरे देश में बिहार ने एक उदाहरन पेश किया है। तथा COVID-19 के वैक्सीन को लेने हे तू लोगों को प्रेडित किया। उन्होंने कहा कि कुरोना संकर्मन का एक ही इलाज है वैक्सीन। अतह वैक्सीन अवस्यले तथा लोगों को वैक्सीन लेने हे तू प्रेडित करे। उन्होंने उपस्तित आंगनवारी सेविका एवं आसा कारे करताओं को निर्देश दिया कि इस गाओं में जो भी 45 वर्ष से उपर के लोग हैं जिन्होंने अभी तक टीका नहीं लिया है उन सभी को इस केंद्र पर लाकर टीका दिलवाएं और लोगों को टीका लेने के लिए मोटिवेट करें उन्होंने अस्थानिय मुख्या से कह कि आप लोगों को प्रेडित करें ताकि लोग यहां आकर वैक्सिन ले सकें उक्त मौके पर उप विकास आयुक्त अनुमंडल पदाधिकारी सिकरहना प्रखंड विकास पदाधिकारी चीरहिया विशेश कार्य पदाधिकारी जिला सुचना एवं जनसंपर्क पदाधिकारी सहित अन्य प्रशासनिक पता अधिकारी मौझूद थें। इसके लिए जो भी आवस्यक समागरी की क्रै की आवस्यकता है उसे क्रै कर लिया जाए। पता अधिकारी सहित स्वास्त विभाग के अधिकारी और क्रमचारी मौझूद थें। पीकु वार्ड जो है कोविड पीकु में भी हम गया थे आपे तो वहां पे न्यूबॉण वेजिस के लिए अलग से एकिप्मेंट को जरा मंगाना। टेस्टिंग भी बहुत इंपोर्टन है यह सारे जो वैल्यूद रहे तारा के लिए जो इस्पेंस है वो अभी कुछ मंगाया है और भी बंगाने के ताकि लोग को यहारा से बाहर जाना नहीं पड़े। कोविड केर सेंटर जो है हमारा डीसी एस की उसमें भी जो है स्टाफिन के जो इसूस देंकि अभी भी वहां पे बाइस्टेशन मौलूद है तो कैसे बहतर तरीवी से और चिप्मेंस हो जाए और नेक्स्ट पेस के लिए जो है कम से कम यहां पे सो बेड़ पछा से सो बेड आगे जो कोविड का स्पेड है उससे बहार निकालेगी इसके अलावाद ही जो है वैक्सिनेशन स्टेटेगी की वहासा प्लांट किया गया है 45 प्लस के लिए परियाप माता हमें वैक्सिंस है तो नंबर कैसे बढ़े लोगों को कैसे जागरूस किया जाए यहां पे उसके एक और जहां पूरा देश कोरोना का कहर जेल रहा है लोग भूक वबेरोजगारी की मार से त्रस्त हैं लाखो लोगों का रोजगार कोरोना के कारण छिन गया है वहीं सरकार्द वारा लोकडाउन लगाय जाने के कारण गरीब मजदूर वदिहारी पर काम करने वाले लोगो के पास रोजी रोटी की समस्या उत्पन हो गई है इसी को देखते हुए अंजुमन इसलामिया मोतिहारी ने संपरदाइक सोहार्द वा कौमी एक्टा की एक मिसाल कायम की है मोतिहारी जामा मस्जित के सामने अंजुमन इसलामिया की ओर से निसुल्क भोजन का वितरन किया ज जहां पहुंच रहे जरुतमंद लोगों को निसुल्ख स्वादिश्ट और गुन्वता पुर्ण भोजन उपलब्द कराया जा रहा है जिसकी हर जगा सराहना हो रही है कितने लोगों का रूट खाना बंड़ा है जर लगभग साथ 340 पाकेट बनता है एक ऐसी पहल समाज के लिए अज्यूवन इस्लामियम उठ्यारी के तरफ से कि आपस में हम लोग चंदा करके सारे मेंबरान या जो डोनर है कई और ते फंडिंग हां नहीं ले रहे हैं जो बनवारे के विएलिस देख रहे हैं जो शरम से भी नहीं ले पा रहे हुए उनको को भी हम लोग कोशिश करते हैं कि रोग करके सुगाली प्रखन शेत्र में विएली सह विधिक स्वैम सेवक अवधेश कुमार गुपता के नेत्रितों में विश्व पर्यावरन दिवस के आवसर पर ब्रिक्षा रोपन कर लोगों को जागरु किया गया। जागरु करने के उद्देश से यह दिवस मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि आधुनी काल में जिस तरह ब्रिक्षो एवं जंगलों की कटाई हो रही है गलेसियर पिघर रहे हैं। गलोबल वार्मिंग बढ़ रहा है और प्रदूसन फैल रहा है इससे परियावरन को नुकसा अधिक से अधिक पेर लगाने की अपील की। ग्रिक्ष लगाने के लिए प्रदूसन का आधार प्रोजेक्ट का सुबारम रोटरी क्लब मोतिहारी के अध्यक्ष रोटेरियन विकास कुमार के द्वारा आर्थिक रूप से पिछरे लोगों को खाद समागरी के पैकेटों को वित्रन कर किया गया। इसके उप्रांत महात्मा गांधी केंद्रियन शुद्याला के रोट्रेक्ट क्लब द्वारा सहर और इसके आजपास के विभिन अस्थानों पे जाकर जरुवतमन्द लोगों के बीच खाद समागरी, आटा चावल, आलू प्याज, सरसो तेल, हल्दी नमक, बिस्किट, मास् आरीव एबम जरुवतमन्द लोगों के बीच खाद समागरी के वितरन के लिए आपस में अपने पॉकेट मनी से पैसा जमा किया गया, तथा अने लोगों से भी यथा संभव आर्थिक मदद मिली, और लोगों ने बढ़ चर कर क्लब के इस नेक कारे के लिए हाथ बढ़ाय कलब को ना केवल बिहार के विभिन भागों से बलकि दिल्ली, पूने, बैंगलोर, आधी देश के विभिन जगों से भी प्रयाप्त मदद की रासी प्राप्त हुई, जिसके लिए कलब के अध्यक्ष रोटेडियन इंजिनियर हर्सवर्धन सिंग ने कलब के सभी सदस्यों क की तरफ से कृत ग्यता व्यक्त की, साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि यह जग जाहिर है कि कोरोना रूपी वैस्विक महामारी ने गरीब और मजदूरी करने वालों की आर्थिक रूप से कमर तोड़ दी है, अतहा अभी के समय में समाज के संपन लोगों को आगे बढ़कर आर तो कर सकते हैं, इस प्रोजेक्ट की सुरुवात करते हुए प्रथम दिन आज सहर के अंदर विभिन जगों पर लगभग असी परिवारों के बीच मदद समागरी वित्रित किया गया, कारिकरम समापती के समय क्लब के अध्यक्ष रोटेडियन इंजिनियर सिंग ने क्लब के सचियो, रोटेडियन विकास कुमार ने सभी को सहयोग करने के लिए वहां मौजूद लोगों एवं कलब के सदस्यों का आभार व्यक्ष और यहां आश्वासन भी दिया कि कलब आने वाले दिनों में इस परियोजना के तहत अन्य जरुवत मंदों की सहायताग करती रहेगी और समाज के भलाई में कलब दोरा जितने भी कारे हो सकेंगे वो सभी कारे कलब करती रहेगी। कि परिद्राब को हमारी मदद की बहुत जरूरत है तो हम लोगों ने एक आवेरनेस कैमपेनींग किया एक कैमपेन चला है जिसे इस देश के भारत देश के कई जगह से हमें डोनेशन मिला, साथी साथ हमारे रोटराय टलब के सभी सदस्यों ने इसमें डोनेट किये अपने पॉकेट मनी से पैसा बचा की जिससे हम लोग एक आहार सप्ता हमनाने जा रहे हैं जिसकी सुरुआथ आज हम लोगोंने की है इसमें हम लोग सप्ता हमें तेल है, आलू है, प्याज है, बिस्किट है, साबून है, ऐसा बहुत सारा चीज है, मास्क है, यह सब हम लोगों को देने के कोशिश करेंगे। इस कारिकरम में साका प्रबंधक नवरीत कुमार सहीत कई लोग मौजूद थें। जानकारी के मुताविक, गैस से भरा ट्रक बेतिया की तरफ से मोतिहारी जा रहा था, एवं कार मोतिहारी के तरफ से जा रही थी, तभी बीच में एक ट्रेक्टर मुक्य सरक पार किया, उसे बचाने के करम में चालक का संतूलन बिगर गया और वे दुरघणा के सिकार हो सुगौली परखंड के दचनी सपड़ा बहास पंचायत के चिकनोटा पोखर पर मनरेगा के द्वारा पोखर के चारो और 9,83,000 की लागत से होने वाली पेवर ब्लॉक निर्मान योजना का उधगाटन डीडी सी कमलेश कुमार सिंग ने किया वहीं इस दोरान उन्होंने पौधा रोपन भी किया उन्होंने बताया कि 20 पर्यावरन दिवस के अवसर पर पर्यावरन की रक्षा के लिए यह कारिकरम बनाया गया है जो पूरे जिले में मनरेगा के द्वारा किया जा रहा है जिसके तहत 9,72,000 पौधा लगाना है इसका अभी लोगों को कम से कम एक पौधा जरूर लगाना चाहिए और इसकी रक्षा भी करनी चाहिए आज हमारे पूरे जिले में हर एक जो कार्जकरम ओफिस के द्वारेत बने देगा के तहत बिरिक्षार ओपन किया जा रहा है हम लोग का टार्गेट है कि साल 9,72,000 पेने को ल और ककल उसी के कड़ी में हाँ पर भी बिरिक्षार ओपन के कार्जकरम हो रहा है 45 वर्ष से उपर के लोग टीका लेंगे उनमें से डाटाबेस के आधार पर लोटरी निकाल कर चैनित वेक्तियों को पुनह अगले सनिवार को गिफ्ट दिया जाएगा DM ने बताया कि मार्च से लेकर अब तक जितने भी 45 वर्ष से अधिक के लोगों के टीका लेने वाले लाभारती थे उनके डाटाबेस के आधार पर प्रखंड अस्तर पर चैनित किया गया था उन्हें आज समहार नाले के सभा कक्ष में फूल का गुजलस्ता देकर स्वागत किया गया है और उन्हें विभीन स्पॉंसरों के द्वारा गिफ्ट देकर सम्मानित किया गया है तो आज हमारा हर एक प्रकर्ण के एक-एक और यहां अगर पंचा है तो एक-एक को लॉट्री के मादिया हम सेलेक्ट किया है तो अभी तक जो टीका लेने के लिस्ट हमारे पास डेटा बेस्ट से रैंटम भी सेलेक्ट किया है गिफ्ट भी दिया जा रहा है, एक पर्शन को एक ग्राम का सोना दिया है, एक स्पांसर, दूसरा एक उप्पांसर हम पुरा गैस कनेक्शन, कम्प्लीट कनेक्शन दो लोग mund को दिया है, एक ट्रैवल पेक दिया है, पंका दिया है, तो और इस तरह का, मों क badass को एक अग धरिय केवल रहेगा उसको लाटरी रहेगा अगले शनिवार को उन्ही को दिया जाएगा जो इस वीक में मतलब आज से अगले फ्रेडे तक शुक्रवार तक जितने लोगती का लिया है उन्ही के नाम से डेटाबेस से हमारे प्रकन को एक लाटरी करके किसी जो स्पांसर उनको बिश्व पर्यावरन दिवस के अवसर पर प्रखन मनरेगा कारियाले मजौलिया के द्वारा आयुजित ब्रिक्षा रोपन कारिकरम के तहत आमों मन में उपविकास आयुक्त रविंद्र नाच प्रसाद सिंग ने फलदार चायादार औस दिये पेड़ों के साथ-साथ नार प्राकिर्तिक संतूलन में पेड़ पौधे अती महत्वपुन भूमी का निभाते हैं। पर्यावरन सुध करने धर्ती को हडा भरा बनाय रखने और बढ़ते तापमान में कमी लाने एक में पेड़ पौधे मुख सहायक सावित होते हैं। वही कारिकरम पदादिकारी जीते ये पौधे भी लगाए जाएंगे। मौके पर एस्क्यूर्टिव इंजिनियर परवेज आलम डीपियो केके सिंग सहीत कई लोग मौजुद रहें। सीमा बल रामगढवा पंटोका के कारे शेत्र में भारत सरकार के निर्देशा अनुसार वर्ष 2021 में 47 वी वाहिनी SSB को 22,000 पौधे लगाने का लक्ष दिया गया है। जिसमें मुख्यता कचनार, पीपल, महोगनी, अरजुन, जामु नित्यादी, बाल ब्रिक्स लगाए गाए। इस अवसर पर कमांडेंट ने जवानों को जागरू करते हुए कहा कि पर्यावरन में हो रहें बदलाओ और उसको पहुचने वाले नुकसान की वज़ह से हर वर्ष तापमान और परदूसन बढ़ रहा है। धीरे-धीरे हमारी जिन्दगी मुस्किल होती जा रही है, इसलिए पर्यावरन के परती लोगों को जागरू करना जरूरी हो गया है। किन्तु लोगों का यह वरोसा एक बार फिर तूटता हुआ नजर आ रहा है। जगह जाम की भी हालात से लोग परिशान दिखें, नेवा जी टोला चौक से बाजार समीती साढ़ा चौक तक भी लगबग यहीं इस्तिती बनी रही। जिसे लेकर जाम से परिशान लोग जीला परसासन पर सवाल भी खड़े करते हुए नजर आएं। तो वहीं इस संबन्द में कुछ जानकारों ने बताया कि अरवल से बालू का चालान कट रहा है किन्तु इसकी आर में अन्य बालू लधी ट्रकों का भी परिशालन होड़ा है जिस पर जिला परसासन को संग्यान लेना चाहिए। सुगौली में बार से बचाओ की तैयारियों वह संगठन की मजबूती को लेकर प्रखन राजद कार्याले में अस्थानिय विधायक ससी भूसन सिंग ने कार्यकरताओ के साथ सनिवार को एक बैठकी। इस दोरान उन्होंने कहा कि सुगौली बार प्रभावित छेत्र है वर सब्ताह के अंदर कार्य सुरू हो जाएगा। करोना महामारी के कारण सभी लोग परिशान है और अधिकारियों से भी जल्दी मुलाकात नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि छेत्र भढवन में भी परिशानी होती है, छेत्र में जो पुलिया वा सरक जरजर है उसे ठीक कराय जाएगा, छेत्र के विकास के लिए मेरे द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा है और कई जगों पर कार्य भी हो रहा है। वर्तवान में सबसे जरूरी है बाढवा कटाव से लोगों को बचाया जा सके। पीएची में बेहतर व्योस्ता हो इसके लिए भी कदम उठाया जाएगा, उसी में हम लोग लगे हुए हैं लेकिए सबसे जगा काम लग जाएगा। रक्सॉल सहर के कॉलेज रोड इस्तित पेट्रॉल पंप पर रक्सॉल इवा कांग्रेस के बैनर तले रक्सॉल विधान सभाह अध्यक्ष मनोरंजन तिवारी के नेतिरितों में पेट्रॉल डीजल एवं सरसो तेल के दामों में बेताहसा ब्रिधी को लेकर विरोध प्रदर रसन को संबोधित करते हुए बिहार प्रदेश इवा कांग्रेस के महासचीव सह गोपाल गंज प्रभारी प्रोफेसर अखिलेस दयाल ने कहा कि पांच राजियों के विधान सभाचुनावों के बाद लगातार पेट्रॉल डीजल एवं सरसो तेल के दामों में बेताहसा ब प्रद्यम वरगिये परिवार इस कमरतोर महंगाई के कारण तूट चुका है इस दोरान मोहित कुमार अफदेश कुमार यादा और निखिल कुमार सहित अनेको इवा उपस्तित थे को यह सरकार किस परकार देश को लेजर का काम करही है जब सरसो तेल के दाम और फाइन के दाम जंता जब जाते हैं और थोक नहीं प्रकार दामों में सबसे ज़्यादा बढ़ उत्री हुए है इस चीज को लेकर आज हम सांकेतिक विश्वपर्ण माधियम से यह बताना चाहते हैं यह सरकार जंता की नहीं है यह सरकार आवानी और अंडानी की है आदापुर प्रखन इस्तित SSB के एकहतरवी वाहिनी के द्वारा भारत नेपाल सीमा पर इस्तित पीलर संख्या 389 से लेकर पीलर संख्या 380 तक विश्वपर्यावरन दिवस के उपलक्ष में सहायक कमांडेंट अंसल सिर्वास्तों तथा नेपाल सस्त्र पढ़री के द्वार गौर्टलाबै की भारत और नेपाल के बीच बेटी रोटी के रिष्टे को और मजबूत करने के लिए SSB के एकहतरवी वाहिनी के सहायक कमांडेंट अंसल सिर्वास्तों के द्वारा नेपाल सस्त्र पढ़री के साथ मिलकर भारत नेपाल रिष्टे को एक नया आयाम देने क कोशिस की जा रही है इस कोशिस में सीमा शेत्र के ग्रामिन भी पूरा सहयोग कर रहे हैं जिससे शेत्र में SSB तथा ग्रामिनों के बीच बहुत अच्छा संबंध अस्थापित हो चुका है विस्व पर्यावरन दिवस पर दोनों देश की सुरक्षा बलों ने पौधार पन करके भाईचारे का संदेश दिया जो की आने वाले दिनों में भारत नेपाल के रिष्टे को और मजबूत करने में सहायकसिद होगा सुगौली पुलिस ने अलग-अलग जगों पर छापे मारी कर सराब के धंदेवाज सहीत तीन लोगों को ग्रफतार कर जेल भेज दिया है जानकारी के अनुसार थाना अध्यक्ष विवेक जैस्वाल को गुप सुचना मिली थी कि सराब धंदेवाज मेहवा से देशी सराब की खेप विक्री के लिए लेकर सुगोली की योड आ रहा है सुचना मिलते ही थाना अध्यक्ष पुलिस बल के साथ पहुंचे, पुलिस को देक धंदेवाज भागने लगा तबी थाना अध्यक्ष ने 20 लिटर देशी सराब और बाइक के साथ कारोबारी को धर दबोचा विश्व पर्यावरन दिवस के आवसर पर भाजपा पंचायती राज के पुलिपरदेश अध्यक्ष राज कि सोर परसाथ के नेत्रितों में चनपटिया रेलवे प्लेटफर्म पर नारियल और नीम के पौधों को लगाया गया समाजिक दूरी के बीच किये गए पौधा रोपन में लोगों को पेड़ पौधों की महत्तोता पर प्रकास डालते हुए भाजपा पंचायती राज के पुलुव उपाद्यक्ष ने कहा कि पेड़ पौधे मानाव जाती के लिए अनमोल धरोवर है धर्ती को हरा भरा बनाय रखने, मिटी का कटाव रोखने, तापमान में नमी बनाय रखने, हवा को सुध रखने तथा प्राकिर्ति के संतुलन को बनाय रखने में पेड़ पौधे मुक्य भूमी का निवाते हैं मौके पर उपस्तित, एस्टेशन अधिक्षक अंटू प्रसाद ने कहा कि पेड़ पौधे ऑक्षिजन की कमी को पूरा करते हैं, धर्ती पर हर्याली बनाय रखते हैं, समय पर बारिस कराने में पेड़ पौधे महतवपून भूमी का निवाते हैं हमें हर समाजिक एवं धार्मिक आयोजन पर एक पौधा जरूर लगाना चाहिए खाक हो गया था, वहीं सुचना पर अस्थानिय मुख्या सनी दूबे पहुँच कर घटना अस्थल का अंद्रिक्षन करते हुए सम्बंदित अधिकारियों को सुचित कर पीडित परिवार को मदद करने की बात कही पीडित वासुदेव पासवान ने बताया कि आग कैसे लगी मालूम नहीं है उन्होंने बताया कि वे मजदूर है और मजदूरी कर किसी तरह परिवार का पालन पोसन कर रहे थे जो आज के आगलगी में जल कर सब कुछ खाक हो गया वही अस्थानिये लोगों की माने तो नरकटिया गंज पसुच किचक तारकेश्वर राम को फोन किया गया लेकिन उन्होंने बताया कि उनके पास आने का कोई साधर नहीं है अगर गारी भेजते हैं तो किसी को यहां से भेज दिया जाएगा मामले में पिरित परिवार ने सिकारपूर्थाने सहित अंचला अधिकारी को आवेदन दे कर उचित मुआबजे की मांग की है आधापूर प्रखंड के कोड़या ग्राम इस्तित SSB के एक हतरवी वटालियन के सहाय कमांडेंट अंसल सिर्वास्तों के द्वारा भारत नेपाल सीमा पर नेपाली ससस्त्र प्रहरी के साथ मिलकर नो मैंस लेंड में सफाई अभियान चलाया गया जिसमें दोनों देश के सुरक्षा कर्मियों के साथ साथ ग्रामिनों ने भी बर्चड कर हिस्सा लिया तथा सफाई अभियान में सहयोग किया गौरतला भै की भारत नेपाल सीमा पर नो मैंस लेंड में जब दोनों देश के सुरक्षा कर्मी पेट्रॉलिंग के लिए जाते थी तो ग्रामिनों द्वारा रखे गए सामानों से उन्हें काफी समस्या होती थी इस इस्तिती को देखते हुए सहाय कमांडेंट अंसल स्रिवास्तों ने नेपाली ससस्त्र पढ़डी के साथ मिलकर ग्रामिनों के साथ इस समस्या को लेकर बैठा किया जिसमें सभी ने सहाय कमांडेंट अंसल स्रिवास्तों के द्वारा किये गए पहल की तारीफ की तथा हर सं प्रसायों की हितेशी संस्थार रक्सोल चेंबर के बैनर तले कारेकार्णी के सदस रजनिस प्रिदर्शी के संजोजन में ICP में विक्षा रोपन कारेकरम संपन हुआ जिसकी जानकारी देते हुए मीडिया प्रभारी सह प्रवक्ता संभू प्रसाद चरस्या ने कहा कि चेंबर द्वारा आयोजित इस कारेकरम में ICP के प्रवंधक गयानेंदर कुमार सिंग विशेश अविरूची लेकर अपने सहकर्मियों के साथ विक्षा रोपन कारेकरम में सामिल हुए वहीं चेंबर के अध्यक्ष अरुन कुमार गुपता ने कहा कि मानाव जाती के संपुन विकास में विक्षो का योगदान अतुल निये हैं जिससे इनकार नहीं किया जातकता यांत्रिक विस्तार तेजी से औस्दी करण एवं जनसंक्या विस्पोर्ट के कारण हरे भड़े घने जंगल घट रहे हैं जिससे प्राकिर्ती का संतूल अन्बिगर गया है अब फिर इससे संजोने की आवसेक्ता है पुरिवीचंपारन जिला अंतरगत अड़े राज के हरसिधी थाना शेत्र इस्तित बगहान नहर के साइफन के पास से 20 वर्षिये इवक का 100 हरसिधी पुलिस ने बढ़ामत किया है गरामिनों के सुचना पर हरसिधी पुलिस पहुँच सब को बढ़ामत कर पोस्ट मॉटम के लिए मोतिहारी भेज दिया गौर तलब है कि इससे पहले भी पूल के पास हत्या हुई थी हरसिधी थाना अधेक्ष परमोत कुमार पासवान ने इसकी पूष्टी करते हुए बताया कि इवक की पहचान हरसिधी पकड़िया के पथल यादो के 20 वर्षिय पुत्र आलोक यादो के रूप में हुई है यह इवक पहले से मोटर साइकिल चोड़ी हत्यार लहराने एवं रोड क्राइम में तुरकोलिया थाने से जेल जा चुका है अभी हत्या का कारण असपष्ट नहीं हो सका है आसंका है कि हत्या अपने ही गैंग लीडर के बीच बटवारे के कारण हुई होगी इवक की हत्या रातरी में चाकू से गला कार करकी गई है सरीर पर चाकू लगने के कई जगा निसान है परिजनों के मुताविक इवक दो रोज से लापता था वहीं हर्सीडी पुलिस गैंग की परताल कर रही है आज के लिए बस इतना ही ह्टवी निउस पर प्रसारित होने वाली खबरे प्रोग्राम्स आप जीटी पील के चैनल नमबर 985 और डेन के चैनल नमबर 155 के साथ साथ आप अपनी सुधानुसार मोबाइल फोन पर भी देख सकते हैं अगर आप हमें यूटूब के माधम से देखना चाहते हैं तो ह्टवी निउस के ओफिसियल यूटूब चैनल को सब्सक्काइब करें और बेल आइकोन दबा कर ताजा वीडियोज की नोटिफिकेशन प्राप करें फेस्बुक पर हमारे साथ जूडने के लिए एश्टिवी निउस के फेस्बुक पेंज को लाइक करें और ट्वीटर पर एश्टिवी निउस को फॉलो करें तमाम लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रही उत्तर विहार का सबसे तेजी से उभरता निउस चैनल एश्टिवी वीडियोज सचकी आवाज नमस्कार